Hello everyone, welcome to my channel. आज हम इस वीडियो में परमाणु त्रिज्या atomic radius के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। इसके तीन type covalent radius, metallic and van der Waals radius के बारे में डिटेल में समझेंगे। परमाणु त्रिज्या atomic radius क्या होता है? सामान्यतः एक परमाणु के नाभिक के केंद्र से इसकी बाह्यतम कक्षा की दूरी को परमाणु त्रिज्या कहते हैं, परंतु क्वांटम मैकेनिज्म के अनुसार इलेक्ट्रॉन की स्थिति निश्चित नहीं होती है। इन कारणों से किसी तत्व की परमाणु त्रिज्या को ज्ञात करना संभव नहीं है। ठीक है, तो atomic radius है, एटॉमिक परमाणु त्रिज्या क्या होता है? सामान्यतः कोई भी परमाणु, आपको बेसिक कॉन्सेप्ट पता होगा कि किसी भी परमाणु में, किसी भी एटम में बीच में एक न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। इसके चारों ओर इस प्रकार के ऑर्बिट होते हैं, कक्षा होते हैं जिसमें इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं, इलेक्ट्रॉन घूमते रहते हैं। किसी भी एटम में जो नाभिक है और उसके बाह्यतम कक्ष में, ठीक है, जो सबसे आउटर मोस्ट सेल है उसमें जो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होता है, इन दोनों के बीच की दूरी को ही atomic radius कहा जाता है। ठीक है, किसी भी एटम में जो नाभिक होगा, जो न्यूक्लियस होगा और इसके जो बाहरी जो सेल होगा उसमें जो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होगा, उन दोनों की जो दूरी होगी उसी को atomic radius कहा जाता है। लेकिन क्वांटम मैकेनिज्म के अनुसार ये जो इलेक्ट्रॉन है ये इसमें घूमते रहते हैं। ठीक है, इसका जो जगह है वो फिक्स नहीं है। ठीक है, इसका जो जगह है वो फिक्स नहीं है। इसके कारण मतलब ये ऐसे है कि जो इलेक्ट्रॉन है वो कहीं भी पाया जा सकता है। ठीक है, ऐसा जरूरी नहीं है कि इसी जो एक ऑर्बिट है इसमें घूमते रहेगा। ठीक है, क्वांटम मैकेनिज्म के अनुसार इलेक्ट्रॉन की पाए जाने की प्रोबेबिलिटी होती है। ठीक है, ये कहीं भी पाया जा सकता है, इसीलिए इलेक्ट्रॉन की स्थिति हम निर्धारित नहीं कर सकते हैं। इसी कारण से हम जो है परमाणु त्रिज्या या atomic radius, किसी भी एटम का रेडियस भी जो है हम पता नहीं कर सकते हैं, ये संभव नहीं है atomic radius ज्ञात करना। फिर भी इसके जो टाइप्स हैं, जो बेसिक कॉन्सेप्ट है, ये हमको आना चाहिए। तो ये बेसिक डेफिनेशन हो गया कि एक परमाणु के नाभिक के केंद्र से इसकी बाह्यतम कक्षा की जो दूरी है उसको परमाणु त्रिज्या कहते हैं। लेकिन क्वांटम मैकेनिज्म के अनुसार इलेक्ट्रॉन की स्थिति ज्ञात नहीं कर सकते, इसीलिए हम परमाणु त्रिज्या को ज्ञात नहीं कर सकते हैं। परमाणु त्रिज्या का वर्गीकरण तीन प्रकार से किया जाता है। पहला है सहसंयोजक त्रिज्या, Covalent radius. सेकंड है धात्विक या क्रिस्टल त्रिज्या, जिसे मेटेलिक या क्रिस्टल रेडियस कहेंगे। वंडरवॉल त्रिज्या एंड वंडरवॉल radius. ठीक है, ये तीन टाइप के जो है परमाणु त्रिज्या होते हैं, जिसको एक एक करके हम डिटेल में समझते हैं। पहला है सहसंयोजक त्रिज्या, Covalent radius. सो किसी तत्व के अणु में एकल सहसंयोजक बंध के द्वारा आबंधित उसके दो परमाणु के नाभिकों के मध्य दूरी के आधे को परमाणु त्रिज्या कहा जाता है। ठीक है, सहसंयोजक त्रिज्या इसे एमस्ट्रॉन्ग से व्यक्त किया जाता है। साधारणतः अध्ययन में सहसंयोजक त्रिज्या को ही परमाणु त्रिज्या मानकर प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो परमाणु त्रिज्या या सहसंयोजक त्रिज्या दोनों सेम होता है, इसे एमस्ट्रॉन्ग से व्यक्त किया जाता है। तो सहसंयोजक त्रिज्या क्या है, हमने पिछले वीडियो में कोवलेंस बॉन्ड के बारे में डिस्कस किया था, कोवलेंट बॉन्ड के बारे में। तो जैसे मान लेते हैं हाइड्रोजन मॉलिक्यूल की अगर हम कंसीडर करें H2 की, तो दो हाइड्रोजन एटम से मिलकर बना है। तो दोनों हाइड्रोजन एटम जो है अपने एक एक इलेक्ट्रॉन को, ठीक है, अपने इलेक्ट्रॉन को साझा करके जो है इस प्रकार के कोवलेंट बॉन्ड बनाते हैं, ठीक है। तो ये कोवलेंट बॉन्ड के द्वारा जुड़े हुए दो एटम, ठीक है, कोवलेंट बॉन्ड के द्वारा अगर दो एटम जुड़े हुए हैं तो इनका जो नाभिक है, ठीक है, इन हाइड्रोजन एटम के जो नाभिक है, इनकी जो दूरी है, इन दो एटम के नाभिक की जो दूरी है उसके आधे को क्या बोलते हैं, सहसंयोजक त्रिज्या, कोवलेंट बॉन्ड कहा जाता है, ठीक है। दो नाभिकों के जो बीच की जो दो नाभिकों की जो दूरी है उसके आधे को क्या कहेंगे, covalent bond, covalent radius, sorry covalent radius सहसंयोजक त्रिज्या कहा जाता है, ठीक है। इसे एमस्ट्रॉन्ग के द्वारा दर्शाया जाता है। यही बेसिक कॉन्सेप्ट है सहसंयोजक त्रिज्या का। I hope आपको समझ में आ गया होगा। एस ब्लॉक जो तत्व होते हैं इसके सहसंयोजक त्रिज्या कुछ इस प्रकार है। जैसे ये जो है पहला हमारा वर्ग है, ठीक है, फर्स्ट का, तो hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium का आप देख सकते हैं इस प्रकार से बढ़ते जा रहा है इसका covalent radius, ठीक है। इसी प्रकार जो सेकेंड ग्रुप है उसका जो है हमारा beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium, इसका आप देख सकते हैं ये है एटॉमिक सहसंयोजक त्रिज्या, covalent radius, ठीक है। तो एस ब्लॉक एलिमेंट्स में कोवलेंट जो है बॉन्ड, covalent radius पाया जाता है। तो ये है covalent radius का बेसिक कॉन्सेप्ट, ठीक है। ये बेसिक डेफिनेशन एंड इस प्रकार से आप ये एग्जांपल दे सकते हैं, ठीक है। अगर आप कभी कभी बीएससी एग्जाम्स में 2 मार्क्स में पूछ लिया जाता है सहसंयोजक त्रिज्या क्या है, परमाणु त्रिज्या क्या है, तो आप ये पॉइंट्स आपको ध्यान रखना है, ठीक है। बेसिक कॉन्सेप्ट है, एक बार आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, फिर आप अपने से भी लिख सकते हैं। बाकी ये एग्जाम्पल आपको अच्छे से याद रखना होगा, ठीक है। ये हो गया सहसंयोजक त्रिज्या। सेकंड टाइप है हमारा धात्विक या क्रिस्टल त्रिज्या। सो किसी परमाणु क्रिस्टल की संरचना में दो परमाणुओं के नाभिकों के बीच की दूरी का आधा धात्विक त्रिज्या कहलाती है, ठीक है। उदाहरण के लिए आप देख सकते हैं सोडियम धातु के क्रिस्टल में दो समीपस्थ सोडियम धातुओं के मध्य दूरी 3.80 एंगस्ट्रॉम पाई जाती है। अतः सोडियम को धात्विक त्रिज्या, सोडियम की धात्विक त्रिज्या 3.80/2 इक्वल टू 1.90 एंगस्ट्रॉम होगी। धात्विक त्रिज्या का मान एकल बंध सहसंयोजक त्रिज्या के मान से 10 से 15% अधिक होता है, ठीक है। तो ये हो गया बेसिक इसका थ्योरी पॉइंट। अब धात्विक या क्रिस्टल त्रिज्या क्या होता है, सिंपल सा है, किसी परमाणु के क्रिस्टल संरचना, ठीक है। मान लो ये एक प्रकार का NaCl, ठीक है, NaCl example लेते हैं, सोडियम क्लोराइड, तो सोडियम धातु, ठीक है, ये जो है सोडियम धातु की क्रिस्टल है, ठीक है, समझ लीजिए। तो बहुत सारे सोडियम एटम्स जो है आपस में मिलकर सोडियम धातु बनाएंगे, ठीक है, इस प्रकार का ये क्रिस्टल बनाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो दो समीपस्थ सोडियम धातु है, इनके बीच की जो दूरी का जो आधा होगा उसी को क्या कहा जाएगा, धात्विक या क्रिस्टल त्रिज्या कहा जाता है, ठीक है। किसी क्रिस्टल में, किसी भी जो हमारा क्रिस्टल संरचना होगी उसमें दो समीपस्थ परमाणुओं के बीच की दूरी के आधा को क्या कहते हैं? धात्विक त्रिज्या या क्रिस्टल त्रिज्या कहा जाता है। ये एग्जाम्पल आप दे सकते हैं। इसका एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि धात्विक त्रिज्या का जो मान होगा वो सहसंयोजक त्रिज्या के मान से 10 से 15% अधिक होगा। बेसिक कॉन्सेप्ट आपको वही लग रहा होगा ना कि सहसंयोजक त्रिज्या का भी वही है कि दो एटम के बीच के दूरी के आधा को सहसंयोजक त्रिज्या कहते हैं, और ये धात्विक त्रिज्या जो है, धात्विक त्रिज्या भी वही है कि दो एटम्स के बीच के दूरी के आधा को धात्विक त्रिज्या कहते हैं। लेकिन इनका बेसिक डिफरेंस ये है कि यहाँ पे हम सहसंयोजक बंध के बारे में बात कर रहे थे। सहसंयोजक त्रिज्या की अगर आप बात करेंगे तो वहां पे सहसंयोजक बंध होगा, मतलब कि दो एटम आपस में अपने जो इलेक्ट्रॉन है उनको साझा करके बनाएंगे, ठीक है, साझा करके इस प्रकार के बॉन्ड बनाएंगे और उनके नाभिक के बीच की दूरी को सहसंयोजक त्रिज्या कहेंगे। लेकिन धात्विक बंध में साझा नहीं होगा, बल्कि ये इस प्रकार से जुड़े होंगे, ठीक है। तो इसी कारण जो धात्विक बंध त्रिज्या का जो मान होगा, ठीक है, वो 10 से 15% अधिक होगा ये सहसंयोजक त्रिज्या की तुलना में। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट है। इसके बाद थर्ड है हमारा वॉन्डर वॉल त्रिज्या। सो किसी तत्व की ठोस अवस्था में दो निकटतम अणुओं के निकटतम परमाणुओं के नाभिकों के बीच की आधी दूरी को वॉन्डर वॉल त्रिज्या कहते हैं। ठोस अवस्था में तत्वों को एक्स किरण अध्ययन से यह दूरी ज्ञात की जाती है, जिसका आधार वॉन्डर वॉल त्रिज्या होता है। अब वॉन्डर वॉल त्रिज्या क्या है? ठोस अवस्था में दो निकटतम अणुओं की, ठीक है, ठोस अवस्था में दो निकटतम अणुओं के निकटतम परमाणु, ठीक है, ये निकटतम मॉलिक्यूल के निकटतम परमाणुओं की नाभिकों के बीच के आधे दूरी को वॉन्डर वॉल त्रिज्या कहते हैं। अब यहाँ पे जो है इस इमेज से आपको क्लियर हो जाएगा। ये देखिए, ये पहला क्लोरीन मॉलिक्यूल है, ठीक है, Cl2 molecule है, ये दूसरा Cl2 molecule है। तो Cl2 molecule दो Cl से मिलकर बने हैं, दो Cl atom से मिलकर बने हैं, ठीक है। ये भी जो दूसरा Cl2 molecule है, ये भी दो Cl atom से मिलकर बना है। तो ये दोनों Cl atom, मतलब ये दो क्लोरीन मॉलिक्यूल हो गया, ठीक है, और ये दो Cl atom हो गया। तो उसके जो दो समीपस्थ Cl atom है, ठीक है, उनके बीच के जो नाभिक है, इसका ये नाभिक, इसका ये नाभिक, उनके जो दूरी का जो आधा होगा उसको वॉन्डर वॉल त्रिज्या कहा जाता है, ठीक है। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। दो क्लोरीन मॉलिक्यूल हमने लिया और दो क्लोरीन मॉलिक्यूल जो है दो दो क्लोरीन एटम से मिलकर बना है। तो जो समीपस्थ क्लोरीन एटम है उनके नाभिक के बीच के दूरी के आधा को क्या कहते हैं? वॉन्डर वॉल त्रिज्या कहा जाता है। जैसे क्लोरीन की अगर हम यहाँ कंसीडर कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, तो वॉन्डर वॉल दूरी जो होगा इन दोनों का ये क्या होगा? 3.60 एंगस्ट्रॉम होगा। और वॉन्डर वॉल त्रिज्या को होगा, मतलब इनकी जो मेन दूरी है उसका आधा होगा, मतलब 1.80 एंगस्ट्रॉम होगा, ठीक है। तो ये है वॉन्डर वॉल त्रिज्या। इसी पे आप सहसंयोजक त्रिज्या भी समझ सकते हैं, मतलब एक मॉलिक्यूल, ठीक है, एक क्लोरीन मॉलिक्यूल के दो एटम के नाभिकों के बीच के दूरी के आधा को क्या कहेंगे? सहसंयोजक त्रिज्या कहा जाता है, ठीक है। इनका अंतर नाभिकीय दूरी क्या होगा? 1.99 एंगस्ट्रॉम होगा, लेकिन इनका सहसंयोजक त्रिज्या क्या होगा?
0.99 एंगस्ट्रॉम, मतलब इनके जो नाभिकीय दूरी है उसका आधा होगा सहसंयोजक त्रिज्या, ठीक है। तो इस प्रकार से आप ये इस डायग्राम में शो कर सकते हैं सहसंयोजक त्रिज्या और वॉन्डरवॉल त्रिज्या को। तो ये है परमाणु त्रिज्या atomic radius का बेसिक कॉन्सेप्ट। I hope आपको समझ में आ गया होगा। एंड ये नोट्स आपके एग्जाम प्रिपरेशन के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपको कंप्लीट हैंड रिटन नोट्स चाहिए बीएससी एंड एमएससी लेवल के थ्योरी एग्जाम्स के लिए, तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एंड पिन कमेंट में PDF store का लिंक मिलेगा, वहां से आप चेक कर सकते हैं। इसके अलावा स्क्रीन पर दिख रहे नंबर पर आप मुझे Whatsapp में डायरेक्ट कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। नोट्स पेड है, आपको सर्टेन अमाउंट पे करना पड़ेगा, उसके बाद नोट्स आपको डायरेक्ट Whatsapp में प्रोवाइड हो जाएगा, जो डेफिनेटली आपके एग्जाम प्रिपरेशन के लिए बहुत हेल्पफुल होगा। कंप्लीट हैंड रिटन नोट्स है। अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स हैं तो इंग्लिश मीडियम के नोट्स भी अवेलेबल हैं, आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। एंड अगर वीडियो हेल्पफुल है तो आगे की वीडियोस देखने के लिए प्लीज चैनल के साथ जुड़े रहिए। Thank you so much for watching.